ऐसे ही भगवान ने प्रेरणा की भरत को, तो भरत जी दौड़े चले आए। जैसे ही आ रहे थे तो भगवान ने सोचा कि मैं ऐसा माहौल बना दूंगा कि भरत से कहना नहीं पड़ेगा, देख के ही प्रणाम करेगा वो। इसके लिए राम तुझे प्रणाम पहले से करना होगा, और जब मेरे को प्रणाम करता हुआ देखेगा तो अपने आप सोचेगा जब मेरा हाई कमान प्रणाम कर रहा है तो मुझे तो करना ही चाहिए। क्यों भाई, करना चाहिए कि नहीं? जैसे मान लीजिए हम किसी को प्रणाम करें तो हमारे चेले मुझे पे ताव देंगे पीछे से, जल्दी बोलो, हैं, उनको भी प्रणाम करना ही पड़ जाए। हमारा गुरु प्रणाम कर रहा है तो चेले करेंगे कि नहीं करेंगे? अपने आप करेंगे वो, उसमें दबाव की बात ही नहीं होगी। राम जी ने साष्टांग प्रणाम किया मां को। भरत जी आ रहे हैं। राम जी ने कहा माता जी एक निवेदन है, मैं पड़ा रहूंगा, आप मुझे उठाएंगी नहीं, मैं अपने आप उठूंगा। अब कैकेयी नहीं समझ पाई। कैकेयी बोली कोई बात नहीं, पड़े रहो राम, कोई दिक्कत नहीं, हम नहीं उठाएंगे, तुम अपने आप उठ जाना। अब कैकेयी थोड़ी जान रही थी कि इसमें रहस्य क्या है। अब राम जी पड़े साष्टांग और थोड़ा ऐसे देख रहे, आ गया कि नहीं आ गया, आ गया कि नहीं आ गया। इतने में भरत आ गए और भरत ने जैसे देखो भवन के अंदर राम जी पड़े थे माता कैकेयी के चरण में, इतने में भरत जी आ गए तो भवन के बाहर भरत जी भी साष्टांग। भगवान राम ने देखा, बोले हाँ सरेंडर हो गया, हो गया, अब क्लियर है। सो भगवान तुरंत उठे, बोले माता जी देखिए। कैकेयी बोली देख रही है। कहा देखो मैंने कहा भरत से साष्टांग गिर गया कि नहीं, देखते ही गिर गया कि नहीं। कैकेयी बोली दूर से प्रणाम कर रहा है, क्या पता कि तुझे कर रहा है कि मुझे। भाई मुझे कर रहा है कि तुझे कर रहा है, दूर से कर रहा है ना, तू भी तो यही है मेरे पास। अगर प्रणाम करना है तो क्लियर क्यों नहीं आता है? यहां आके प्रणाम करे क्लियर, बाहर क्यों कर रहा है प्रणाम, अंदर क्यों नहीं आता है, अंदर बुलाओ। राम जी ने कहा भरत अंदर आओ। भरत जी बोले प्रभु एक निवेदन। कैकेयी बोली बस रास्ता बदल गया, इतनी कहने की जरूरत ही क्या थी निवेदन, किस बात का निवेदन, कैसा निवेदन? भगवान बोले माता जी पूछ रहा हूं क्या बात है, क्या निवेदन करना चाहते हो? निवेदन ये करना चाहता हूं कि आपकी आज्ञा तो सिरोधारी है, लेकिन कैकेयी बोली लेकिन अगर मगर तगर परंतु अरंतु लग जाए तो गड़बड़ है सब। क्यों भाई, लेकिन अगर मगर तगर परंतु जहां तहां यहां हुआ, जहां लग जाए समझ लो गड़बड़ ही है वो। ये लेकिन लेकिन क्यों? भगवान राम ने कहा भरत लेकिन क्यों, अगर क्यों, मगर क्यों, परंतु क्यों? कहे प्रभु बात यह है कि मैं आपको भगवान मानता हूं, तो भगवान मानते हो तो अंदर क्यों नहीं आ रहे हो? मैं अपने को पुजारी मानता हूं, आप मेरे भगवान हैं। पुजारी भगवान की पूजा करता है, तो पूजा करता है भगवान की पुजारी, तो कैसी पूजा के भगवान ही के पास नहीं आ रहा हो? कहे एक कारण है, क्या? पुजारी ने अभी स्नान नहीं किया है, इसलिए जब स्नान ही नहीं किया तो अंदर प्रवेश कैसे करे मंदिर में? अगर भरत जी उस समय बिना स्नान किए प्रवेश कर जाते तो भरत जी बोले अगर मैं पुजारी हूं और मंदिर में जहां आप हैं वो मंदिर राज मंदिर गर्भगृह है, वो समझ गए हो कि नहीं, उसमें पुजारी का प्रवेश होगा तो स्नान करके जाएगा। वो अगर बिना स्नान के भरत जी बोले मैं प्रवेश कर गया तो आगे जितने भी पुजारी होंगे सीधे चारपाई से उठेंगे और कहेंगे ओम जय जगदीश हरे, फिर बाद में नहाएंगे धोएंगे जो भी करना होगा बाद में, क्योंकि भरत जी ने किया था ये सब बिना स्नान के, इसलिए परंपरा न बिगड़ जाए। भगवान राम बोले सुनो भरत, स्नान के लिए सरजू जी बिल्कुल सामने प्रवाहित हो रही हैं, दो कदम बढ़ाओ आगे, सरजू में स्नान करो और आ जाओ। भरत जी समझ गए कि निश्चित रूप से आज जो है भैया जो कहेंगे मुझे करना ही पड़ेगा, जो मैं नहीं चाहता था करना वो करना पड़ेगा, लेकिन प्रभु की आज्ञा, परंतु अब मैं सरजू मां से प्रार्थना करूंगा। तो भरत जी जैसे ही आंसू बहाते हुए गए, डुबकी लगाई, कहा मां चौदह साल पहले मैंने कहा था कि और सब कुछ ठीक रहेगा, लेकिन ये भरत जब तक जिंदा रहेगा तब तक कैकेयी के पास नहीं जाएगा, जिस भवन में कैकेयी होगी उस भवन में प्रवेश नहीं करेगा। कसम खा के कह रहा हूं सरजू मां की। अयोध्या वासियों के सामने कसम खाई थी। सरजू जी प्रकट हो गई, कहा भरत मेरी कसम खाई थी ना? हाँ, मैं अपनी कसम वापस ले रही हूं, राम जी जैसा कहें वैसा करो। मेरी कसम खाई थी भाई, मैं कसम वापस ले रही हूं अपनी, अब प्रभु राम जैसा कहें वैसा करो। भरत जी समझ गए कि वैसा ही मुझे करना ही पड़ेगा। स्नान करके जैसे ही पहुंचे भरत जी, पहुंचने ही पहुंचे नहीं, पहुंचने वाले हैं, पहुंचने वाले हैं। उसी समय क्या दृश्य हुआ? पहले तो साष्टांग प्रणाम कर रहे थे राम जी, फिर राम जी ने कहा माता जी एक प्रार्थना है मेरी, क्या? आपकी गोद में बैठना चाहता हूं और आप, मैं गोद में बैठूं और आप अपना हाथ मेरे मस्तक पर रखें। कैकेयी ने कहा बेटा गोद में बैठ जा।
गोद में बैठ जा। भगवान राम गोद में बैठ गए। कैकेयी ने अपना हाथ जो है राम जी के मस्तक पर रख दिया। दृश्य ऐसे ही है ना प्यारे। सामने देखा भरत ने, कहा ओ हो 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 हो, मुद्रा बदल गई। पहले साष्टांग पड़े थे, आशीर्वाद ले रहे थे, अब गोद में बैठकर आशीर्वाद ले रहे हैं। जैसे ही भरत जी सामने आए तो अच्छा कैकेयी ने एक बात जरूर कह दी थी भरत के आने के पहले, राम प्रणाम भले ही वो कर ले, लेकिन मां नहीं कह सकता, मां नहीं कह सकता, वो प्रणाम भले ही कर ले। राम जी बोले मां भी कहेगा, कहते नहीं कहेगा, नहीं कह सकता है। राम जी बोले इंतजार तो करो। जैसे ही भरत जी आए तो भगवान ने पहला शब्द कहा, भरत आ गए हो? हाँ। मैं कहां बैठा हूं, बोलो जल्दी। तो राम जी ये सोच रहे थे, ये कहते कि आप मां की गोद में बैठे, ऐसे ऐसा ही तो बोलना पड़ता, मैं कहां बैठा हूं? भरत जी बोले आप गोद में बैठे। कैकेयी ने कहा क्यों निपट गई पंचायत, क्यों राम कह दिया उसने भरत ने। राम जी ने कहा कि गोद में तो बैठा हूं, किसकी गोद में? भरत जी ने कहा कि आप अपनी माता की गोद में बैठे। भगवान राम ने कहा इसका मतलब है अपनी मां स्वीकार नहीं किया, राम की मां स्वीकार किया ना। ये ये नहीं कहा कि आप माता की गोद में, इतना ही कह देता माता की गोद में बैठे, हैं? आप अपनी माता की गोद में बैठे। भगवान राम ने कहा कि मां उदासीनता आ गई है अब राम के जीवन में। कैकेयी ने कहा मुझे प्रसन्नता मिल गई, तुझे उदासीनता आई लेकिन ये शब्द सुन करके मुझे प्रसन्नता आ गई। मां ये तो प्रसन्नता वाला शब्द ही नहीं है। ये कहा ना कि राम आप अपनी माता की गोद में बैठे, इसका मतलब है उसने मां स्वीकार नहीं किया आपको, राम की मां के रूप में स्वीकार किया। कैकेयी ने कहा राम सुनो, शब्द से ही इतिहास बनता है। बोलो बनता है कि नहीं बनता? किससे इतिहास बनता है? शब्द से इतिहास बनता है। शब्द से ही समस्या का समाधान, शब्द से ही समस्या पैदा होती है। बोलो शब्द से ही समस्या पैदा होती है और शब्द से ही समाधान, समस्या का समाधान होता है। चौदह साल पहले जो शब्द भरत का मेरे लिए निकला वो समस्या बन गया था। और चले हम ऐसे नहीं मानते माता जी, आप तो मुझे समझाओ, मेरी समझ में भी तो आवे।
<laughs> कैकेयी ने कहा राम तुम सबको समझाते हो, लेकिन आज मैं तुम्हें समझा रही हूं। सुनो, चौदह साल पहले भरत का शब्द बाण लग बन करके मेरे हृदय में लग गया और अभी तक वो निकला नहीं था, आज निकला। कहे माता जी वो शब्द बाण कौन सा था? अब सुनना जरा आप लोग ध्यान से, वो शब्द बाण कौन सा था? तो कैकेयी कहती है भरत कह रहा था मुझसे कि जो पे कुरुचि रही अस तो ही, और जनमत काहे न मारिसी मोही, पेड़ काटते पलव सींचा, ओ मीन जियत नित बार उलीचा, हंस वंश दशरथ जनक राम लखन से भाई, जननी तू जननी भई विधि सन कछु न बसाए। राम बेटे के शब्द बाण मां सह सकती है, लेकिन बेटा यदि मां की मां पर टिप्पणी करने लग जाए तो ये शब्द बाण बर्दाश्त से बाहर है। बोलो भाई, बेटा मां की मां पर टिप्पणी, यहां भरत ने मेरे मां बाप पर टिप्पणी की है, मेरी मां पर टिप्पणी की है। जननी तू जननी भाई, कैकेयी ने कहा कि मेरी मां के लिए कहा ये शब्द। हंस वंश दशरथ जनक, मेरा वंश हंस के समान पवित्र है जिसमें मैं पैदा हुआ हूं। मेरे पिता महान हैं, भाई भी मुझे राम लखन से भाई, ऐसे भाई मुझे मिले, जननी तू जननी भई विदिशन कछु न बसाए। ये शब्द बाण आज भी मुझे आहत किए हुए है राम, लेकिन आज वो शब्द निकल गए, शब्द बाण निकल गया। कौन से शब्द से निकला? कि आप अपनी मां की गोद में बैठे, आप अपनी मां की गोद में बैठे। इसका मतलब यह है कि सारी दुनिया अगर भरत को संत मानती है तो संत की वाणी का सारी दुनिया सम्मान भी करती है, और संत वाणी का आदर ही नहीं करती है, संत वाणी पर विश्वास भी दुनिया करती है। मेरी दृष्टि में भरत संत नहीं था, लेकिन दुनिया की दृष्टि में भरत संत है राम। तुम्हारी दृष्टि में भी भरत संत है, लेकिन सारी दुनिया इस बात को जानती है कि भरत भले ही ना कहे कि ये कैकेयी मेरी मां नहीं है, लेकिन ये सारी दुनिया कहती है कि कौशल्या का बेटा राम है और कैकेयी का बेटा भरत है और सुमित्रा का बेटा लक्ष्मण और शत्रुघ्न है। बोलो, सारी दुनिया जानती है कि नहीं जानती है? तो सारी दुनिया ये जानती है कि कैकेयी का बेटा भरत है, लेकिन सारी दुनिया ये नहीं जानती थी कि कैकेयी का बेटा राम भी है। लेकिन आज भरत जैसे संत ने दुनिया को बता दिया कि कैकेयी का बेटा राम भी है, इसलिए मुझे महात्मा भी बेटा मिला और परमात्मा भी बेटा मिला। मुझसे बड़ा सौभाग्यशाली दुनिया में कोई दूसरा नहीं है। इसलिए राम, आज मेरा सम्मान हुआ है, वो शब्द बाण निकल गया है, आज मेरा हृदय प्रसन्न हुआ है। बात समझने की है प्यारे, बोलो महत्वपूर्ण बात है कि नहीं? कैकेयी कहती है, राम अब मैं समझ गई हूं कि मैं राम की भी जन, राम की भी माता हूं। अपने मुंह से कहती थी ये अलग बात है, लेकिन आज भरत ने कह दिया है। और भरत सबसे ज्यादा सम्मान यदि दुनिया में करता है तो वो राम का सम्मान करता है। और जब राम का सम्मान भरत करता है तो भरत ही तो कह रहा कि आप राम की मां हैं। आप किसकी मां हैं? राम की मां हैं। राम तुम्हारी मां भी मैं बन गई, इससे बड़ा और सुख क्या हो सकता है दुनिया में। बस जैसे ही इस शब्द को सुना प्यारे, बोलो ईमानदारी से, जितना भी विरोध था वो समाप्त हो गया कि नहीं हो गया? बोलो हो गया कि नहीं? मां बेटे का विरोध समाप्त हुआ। और जब मां बेटे का विरोध समाप्त हुआ तो बोलो उस भूमि पर अब राम राज्य स्थापित होगा कि नहीं होगा? तो मैंने क्या बताया था आपको कि विरोध की भूमि को समाप्त कर दो, ये विरोध की भूमि को नष्ट कर दो, समन्वय की भूमि को तैयार कर लो, उसी पर राम राज्य को स्थापित कर दो। प्यारे, आज अयोध्या में जैसे ये दृश्य देखा कि राम जी कैकेयी को लेकर के आ रहे हैं, राम जी कैकेयी जी को लेके आ रहे हैं, और भगवान राम जैसे ही कैकेयी माता को लाए तो रामायण का उत्तरकांड का प्रमाण है। देखो भैया, उत्तरकांड रामायण खोल के देख लेना, घरों में जाके पढ़ लेना, मैं अपनी तरफ से बना बनू के कुछ नहीं बोल रहा हूं। उत्तरकांड में स्पष्ट रूप से लिखा है कि जहां पर कौशल्या जी हैं वहीं पर कैकेयी जी खड़ी हैं, वहीं सुमित्रा जी हैं, तीनों हैं एक ही जगह पर। तैयारी क्या हो रही है? बोले राम राज्याभिषेक की तैयारी हो रही है। और राम राज्याभिषेक में भरत जी महाराज, शत्रुघ्न जी महाराज, लक्ष्मण जी महाराज, ये राम जी का श्रृंगार करने में लगे हुए हैं। और कौशल्या, कैकेयी, सुमित्रा, ये तीनों सासें बहू सीता का श्रृंगार करने में लगी हैं। पढ़ लीजिए आप दोहा, दोहा पढ़ लो, मैं बन, मनमुखीपन से बनावटी पनावटी बात नहीं कर।